नवस्काल आप देख रहे हैं राम कन्या नियू सेनल और मैं आपके साथ तमन अशर्वाइब बतादे केकडी जिले में चिकिस्तिक और एनम के 20 सरकारी कामकाच को लेकर आपसी कहा सुनी मार फीट में भदली थे और एनम ने चिकिस्तिक का गला दबाते हुए जान से मानने तक की कोशिश की जिसके बाद एनम को प्राथमिक स्वास्तर केंदर से हटा दिये आपकी जानकारी के लिए बतादे ब्लॉक मुख्य चिकस्ता अधिकारी कार्याले के लिए एपियो कर दिया लिए नहीं इस पूरी घटना करम के बाद चिकस्तिक ने बुरोधा थाने में पहुंच कर मार्पीट करने एवं जाती सुचक शब्दों से अपमानित करने का मामला दर्च करा है बतादे थाना प्रभारी धरंपाल अमीना ने एनम के खिलाफ मामला दर्च कर लिए इस पूरी मामले डॉक्टर को कल्यूक का भगवान का जाता है वहीं एनम का समाज में विशेस्तान है लेकिन डॉक्टर और एनम ही मार्पीट और गाली गलोच पर उतारू हो जाये तो आम आदमी से क्या उमीद करें ऐसा ही कुछ हुआ है प्रात्मिक स्वास्तर के इंद्र बतली पर जान च आस्विका स्मोग नाथ के बीच मार्पीट हुई है मीना ने ब्लॉक मुख्य चिकस्ता अधिकारी सरवाट को लिखे पत्र में बताया कि आस्विका स्मोग नाथ से अफकास के संबंद में जानकारी चाही गई तब नाथ ने अबंद्र भाशा का प्रयोग करते हुए ने की कोशिश की और खुले याम धंकी दी की बतली अस्पिताल में नौकरी करने नहीं दूँगा इतना ही निमारपीट के बाद अस्पिताल में अफरा सफरी सी मच गई अन्फन में प्रास्विका स्वास्तर केंद बतली की चिकस्ता अधिकारी डॉक्टर अनुमीना ने प प्रास्विका स्मोकनात को ततकाल कारे मुक्त कर ब्लॉक मुख्या चिकस्ता एवं स्वास अधिकारी सरवाड एपियो करते हुए प्रास्विका के खिलाफ अनुशासमतिक कारवाही करने की अनुशन की वहीं प्रास्विका ने भी ब्लॉक मुख्या चिकस्ता एवं स्वास में जब राम कन्या न्यूस चैनल ने बीसीमयो डॉक्तर कवीता से बातचीत की तो उन्होंने बताया कि बतली हस्पिताल में प्रासविकाग ने चिकस्ता अधिकारी के साथ अभध्रता पूर्ण वैवार करते हुए गला दबा कर मारपीट करने का मामला सामने आये जिसमें च खिलाफ मारपीट करने और जाती सूचक शब्दों से अपमानित करने का मामला दर्ज करा है। हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बतायेगा।